आईए देखते हैं आज का महत्तुपून वास्तु विशय एक्सपर्ट सतेंद्र गौतम जी के साथ आज का वास्तु विशय गणेश जी से संबंदित है क्या गणेश जी को मेन एंटरेंस पे रखना सही है अगर घर के अंदर हमने गणेश जी की मूर्ती या फोटो रखी हुई है तो उसके क्या वास्तु नियम है कि इस दिशा में रखना उचित होता है उसको रखने की क्या विवस्ता होनी चाहिए इसी के बारे में हम आपसे डिटेल में बात करेंगे मैंने अपने वास्तु विजिट के दौरान अक्सर ये देखा है कि में एंटरेंस के उपर दिवार पर लोग गणेश जी की फोटो लगाते हैं ऐसे बहुत से घर हैं जहां पे लोग में एंटरेंस पे गणेश जी की मूरती भी रखते हैं अगर घर के अंदर की बात करें तो कुछ लोग बेटरूम में गणेश जी की फोटो लगाते हैं कैई घरों में ड्रॉइंग रूम में डेकोरेशन के तौर पर गणेजी की मूर्ती लगी हुई मैंने देखी है घरों में पूजा स्थान में गणेजी की फोटो या मूर्ती लगबग हर घर में होती है बट कैई घरों में मैंने किचिन में भी गणेजी की फोटो लगी हुई देखी है इन सभी बातों के आज हम आपसे विस्तरित चर्चा करेंगे पहले हम बात करते हैं मेन एंट्रेंस की क्या मेन एंट्रेंस पे गणेजी को रखना सही है या गरत देखिए इसका उत्तर गणेजी से संबंदित कहानी में छुपा हुआ है हम सब इस कहानी के बारे में जानते हैं हमने बच्पन में ये कहानी सुनी है लेकिन शायद इसमें जो छुपा हुआ संदेश है उसको हम समझ नहीं पाए है तो इसका उत्तर की मेन एंटरेंस पे गणेश जी होने चाहिए या नहीं इस कहानी में ही इसका उत्तर है मैं आपको ये कहानी एक बार फिर से सुनाता हूं शिव पुराण में इस कहानी का वरणन है जिसमें माता पारवती बालक गणेश को अपने घर के दुवार पे बठाकर सनान के लिए जाती है बालक गणेश को दुवार पालक बनाके आदेश देती हैं कि जब तक में सनान करके ना आऊं किसी को अंदर नहीं आने देना माता पारवती सनान करने चली जाती हैं तभी शंकर भगवान माता पारवती से मिलने आते हैं उनको बालक गणेश दुवार पर रोग देते हैं कि उनको आदेश था कि किसी को भी घर के अंदर नहीं जाने देना है भगवान शिव उनको समझाते हैं लेकिन बाला गणेश अपने हट पर अड़े रहते हैं उनसे बहस करने लगते हैं शंकर भगवान से जगड़ा करने लगते हैं लाख समझाने के बाद भी जब बालग गणेश नहीं मानते तो भगवान शिव का क्रोध सात्वे आस्वान पे पहुंच जाता है और वो क्रोध में बालग गणेश का सर काड़ देते हैं माता पारवती जब लोट के आती हैं और देखती हैं बालक गणेश का सर कट चुका है, बालक गणेश मर चुके हैं तो वो कुरोत की अगनी में आग बबुला हो जाती हैं और स्रस्टी में हाहा कार मज जाता है देवी देवताओं को बीज बचाव के लिए आना पड़ता है, वो माता पारवती की स्तुती करते हैं और भगवान शिव से बालक गणेश को जीवित करने की प्रात्ना करते हैं भगवान शिव विश्णु जी से अनुरोत करके बालक गणेश के धड़ पर हाती का सर लगाते हैं और बालक गणेश जीवित हो जाता है और पारवती माता शान्त हो जाती है तो हमने देखा माता पारवती ने जब पालक गणेश को दुआर पर दुआर पालक के रूप में बठाया तो कितना बड़ा संकट पैदा हो गया था हाहा कार मच गया था अब आप स्वयम रणय लीजिए कि गणेश जी को दुआर पे बठाना क्या सही है मेरा काम है आपकी थौट प्रॉसेस में क्लैरेटी लाना बाकी मैं आपके वेग पे छोड़ता हूँ अब हम दूसरे विचार की बात करते हैं जिसमें लोग अपने श्रद्धा के अनुसार इस विश्वास के साथ गणेश जी को अपने दुआर पर रखते हैं कि गणेश जी जो नेगेटिव एनर्जी हैं जो हमें संकर देती हैं हमारे जीवन में परेशानिया पैदा करती हैं उनको हरन करके घर में आने से रोकती हैं यह पिलकुल सही है क्योंकि गणेश जी को विग्न हरता माना जाता है गणेश जी हमारी समस्या को हरन करते हैं नेगेटिव एनर्जी को एब्सौبر करते हैं यह बिलकुल ठीक है लेकिन इसमें एक चीज हमें याद रखनी ये गड़े जी की जो पीट है जो उनका बैक है वो पाताल का रूप है गड़े जी नेगेटिव एनर्जी को एब्सॉब करते हैं हमारी समस्यां को हारण करते हैं और वो समस्यां वो नेगेटिव एनर्जी उनकी पीट के थुरू पातालोग में जाती हैं जब हम घर के दुआर प एब्जॉर्व करी हैं, वो हमारे घर में दुबारा वापस चली जाती है, क्योंकि गणेश जी का जो कमर होती है, गणेश जी का जो बैक होता है, वो हमारी घर की तरफ होता है, जब हम उनको दुवार पे लगाते हैं, तो इस विजार से भी आप खुद नणया लीजिए, कि आप गणेश जी को विग्न हर्ता के रूप में जब दुवार पे बैठाते हैं, तो कैया ये सही है, मैं आपके विवेक पे फिर छोड़ता हूँ, अब हम बात करते हैं घर के अंदर के संदग में, घर के अंदर गणेश जी बहुत ही जमतकारी प्रणाम देते हैं, क्योंकि जैसा हमने देखा, गणेश जी को विग्न हर्ता बोलते हैं, घर की जो भी नेगेटिव एनर्जी हैं, वो हर लेते हैं, एब्सॉर्ब कर लेते हैं, लेकिन हमें ये ध्यान देना है, कि घर में गणेश जी जहां भी रखे हूँ, उनकी जो पीठ है, उसके पीछे की दिवार घर की आउटर वाल होनी चाहिए, जिससे कि घर की पूरी नेगेटिव एनर्जी वो हरन करके घर के बहार भेज दे, अगर आपने गलती से गणेश जी को इस तरीके से रखा, कि उनकी पीठ आपके किसी दूसरे बेडरूम या ड्रॉइंग एरिया की तरफ है, तो वो नेग आप यह ध्यान रखिए कि उनकी पीठ के पीछे की दिवार घर की आउटर वाल होनी चाहिए, हो सके तो आप गणेश जी को ड्रॉइंग एरिया में, बेडरूम में ना रखे, गणेश जी को किचिन में भी ना रखे, अब मैं आपको बताता हूँ, गणेश जी का सबसे उत प्तम दिशा है इशान कोन या नौर्थ इस्ट, यह जोन विज्डम का जोन है, यह जोन इंटेलिजेंस का जोन है, दूर दरशिता का जोन है, अगर हम गणेश की प्रतिमा देखें, तो उनकी प्रतिकात्मक आकरती में हाती की सून है, और हम सब जानते हैं, हाती करीब 20 किल तक अपने सून के माध्यम से सूंग सकता है, तो उनकी सून एक दूर दर्शिता का प्रतीक है, जब हम गणेजी को नौर्थ इस्ट डिरेक्शन में रखते हैं, तो ये व्यक्ति की दूर दर्शिता बढ़ाती है, उसकी इंटेलिजन्स इंप्रूव करती है, व्यक्ति को नए आइडियाज देती है, एंट सुभाविक है, जिसकी वज़े से वो एक सही निरणय ले पाता है, और जीवन में बहुत तरक्की करता है, हम सब जानते हैं, कि किसी भी पूजा को शुरू करने से पहले गणेजी की आरती की जाती है, किसी भी नए काम को करने से पहले गणेज गणेज जी एक स्टार्टप का प्रतीब है, एक प्रोसेस के शुरुवात का प्रतीब है, कोई भी आपको नया काम करना है, नए काम से संबंदित, आपको आइडियाज नहीं आ रहे हैं, आप कन्फ्यूज हैं, तो आप गणेज जी के प्रतिमा को नौर्थीस्ट में रखि आपको सिर्फ वो ही आइडिया आएगा जो वरकेबल है, जो आपकी सक्सेस के लिए बहुत ही महत्वपूर हैं, और वो आइडिया एकदम से आपको क्लिक करेगा, आप उसको एडॉप्ट करोगे, उसको स्टार्ट करोगे और आप देखोगे कि वो आइडिया जो आपने स् इसमे प्रतिमा बहुत ही उत्तम परिणाम देती है, इन गाइडलाइन्स को अगर हम गणेजी से संबंदित फॉलो करते हैं, तो हम देखते हैं कि हमारे जीवन में उत्तम परिणाम आ रहे हैं, और जैसा कि गणेजी का नाम है विग्न हर्दा, वो हमारे जीवन से जो समस्य हैं, जो परेशानिया हैं, उनको हरण करते हैं, उनको खत्म करते हैं और हमारे जीवन को खुशहाल बनाते हैं, इन से संबंदित आपके कोई प्रश्न है, आप हम से जुड सकते हैं, अगले एपिसोड में एक नए टॉपिक और इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट के साथ आप थैंक यू, धन्यवाद।